How to fix Vivo Y19 contact not working problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube Channel पर। तो दोस्तों, यदि आपके वीवो के फ़ोन पे कॉन्टैक्ट्स जो है वो काम नहीं कर रहा है तो कैसे आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं, आज के इस वीडियो पर मैं आपको इसी के रिगार्डिंग पर जो है सॉल्यूशन बताऊंगा। ठीक है, कभी-कभी दोस्तों क्या हो जाता है, कॉन्टैक्ट्स हमारा ओपन होके वाइट स्क्रीन ऑन हो जाते हैं। ठीक है, और कभी-कभी जो है काफ़ी सारा प्रॉब्लम्स वगैरह देते रहते हैं। तो हम दोस्तों इस कॉन्टैक्ट के बारे में बात कर रहे हैं। ठीक है, यदि आपका कॉन्टैक्ट यहाँ पर ओपन नहीं हो पा रहा है, आपको प्रॉब्लम्स वगैरह आ रहा है कॉन्टैक्ट से रिगार्डिंग पर, तो किसी भी तरह का प्रॉब्लम, किसी भी तरह का इशू है कॉन्टैक्ट पर, तो दोस्तों आप सिंपली इस वीडियो को देखें। ठीक है, वीडियो देखने के बाद कॉन्टैक्ट्स का प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएगा। यदि कोई कॉन्टैक्ट शो नहीं कर रहा है तो कैसे करके आपको सेटिंग करना है, मैं आपको उसका सॉल्यूशन भी बता देता हूँ। ठीक है, तो आपका कॉन्टैक्ट का प्रॉब्लम इस वीडियो के थ्रू डेफिनेटली फिक्स हो जाएगा। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, जाके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही साथ यदि आप ऑनलाइन से पैसा कमाना चाहते हैं, उसके लिए हमने वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंक दिया हुआ है, जाके आप चेकआउट कर सकते हैं। और किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज जरूर करें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले तो दोस्तों हमें यहाँ पर करना क्या होगा, यदि कॉन्टैक्ट्स काम नहीं कर रहा है तो सिंपली दोस्तों आपको सेटिंग पर चले जाना है, एक ट्रबल शूटिंग प्रोसेस आपको कर लेना है। ठीक है, और वो ट्रबल शूटिंग प्रोसेस है मैं आपको बाद में बताऊंगा। ठीक है, पहले आपको स्क्रॉल डाउन करके नीचे आ जाना है। नीचे दोस्तों आपको एप्लीकेशन एंड परमिशन पर क्लिक करना है और ऐप मैनेजर पर आपको जाना है। ऐप मैनेजर पर जाने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करके जो कॉन्टैक्ट्स है उसको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद फोर्स स्टॉप करके ओके कर दीजिए। ठीक है, ओके पर क्लिक करने के बाद आपको बैक करके यहाँ पे दोस्तों आपको दोबारा से कॉन्टैक्ट पर ही रहना है। इंटरनल स्टोरेज पर जाइए, क्लियर डेटा करके ओके कीजिए। ठीक है, तो क्लियर डेटा वगैरह करने के बाद कॉन्टैक्ट्स पर जाइए, परमिशंस वगैरह दिया हुआ है, ठीक है, अलाउ करते जाइए, सब परमिशंस को अलाउ कर दीजिए। अलाउ करने के बाद एक बार डिवाइस को रिस्टार्ट करें। रिस्टार्ट करने के बाद कॉन्टैक्ट पर जाए, यहाँ ऊपर जो है, ठीक है, आपका जब आप यहाँ पर क्लियर डेटा करके मोबाइल को रिस्टार्ट करोगे, आपका कॉन्टैक्ट्स डेफिनेटली ऑन हो जाएगा और आपका प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएगा। लेकिन कोई नंबर जो है मिसिंग हो रहा है, कोई नंबर आपको ठीक से दिखाई नहीं दे रहा है, उसके लिए आपको यहाँ ऊपर गियर आइकॉन सेटिंग पर क्लिक करना है। यहाँ पे दोस्तों आपको कुछ सेटिंग्स मिल जाएगा कॉन्टैक्ट लिस्ट में, display contact profile pictures, display contact number, show contact with numbers only, तो आप ये सब सेटिंग कर सकते हैं। ठीक है, लेकिन उसके बाद दोस्तों कोई नंबर जो है मिसिंग है तो आपको डिस्प्ले कॉन्टैक्ट पर जाके ये चेक करना होगा कि आपका यहाँ पर सब सेटिंग्स इनेबल है या नहीं है। ठीक है, तो आप दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं सिम पे कितना फ़ोन नंबर आपने सेट किया हुआ है, आपके फ़ोन पे कितना नंबर आपने सेट किया हुआ है, व्हाट्सएप पर कितना नंबर आपने सेव किया है, जीमेल पे कितना नंबर सेव किया है। तो इन सब का जो टिक्स है वो यहाँ पर इनेबल होना चाहिए, ठीक है। यदि कोई भी टिक आपका यहाँ पर डिसेबल रहेगा तो उससे आपको, ठीक है, उसके रिगार्डिंग से जितने भी नंबर से वो उसी पर रह जाएगा और आपको कॉन्टैक्ट पर कोई भी नंबर शो नहीं होगा, ठीक है। तो आप जाके उसको भी सेट जरूर कीजिए, तो इससे आपका जो कॉन्टैक्ट्स का प्रॉब्लम है डेफिनेटली सॉल्व हो जाएगा। तो आज की इस वीडियो पर दोस्तों बस इतने ही। उम्मीद करते हैं वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.